आज हम बनाएंगे कठल के कोक्ते, इसके लिए में चाहिए उबला हुआ धाइसोग्राम कठल और उबले हुए दो आलू, एक सीटी में इसे प्रेशर कुप में, कुकर में हम इसे उबा लेंगे, ये टमाटार है तीन, इसे हुआ, ये चार हरी मिर्च और दो इंच अद्र का तुकड़ा, ये कटी हुई प्याज है, दो और आधा कप अरदमिया कटा हुआ, एक चौथाई कप बेसन, अबलाववा कठल जो है, हमें इतना इसे ऐसे हुआना है, कि सॉफ्ट हो जाए, बिल्कुल, एक बोल में हम कठल को उसके बीच से अलग कर लेंगे, और आलू और कि मैश करने के बाद हम इसमें मसाले एड करेंगे, सबसे पहला हम एड करेंगे, अद्रक हरी मिर्चि, और लहसुन का पेस्ट, इसमें हम एक बड़े चम्मच से अद्रक लहसून हरी मिर्ची का पेस्ट एड़ करेंगे और अब इसमें एड़ करेंगे हम हल्डी यह आफ टीस्पून हल्डी आफ टीस्पून गरम मसाला आफ टीस्पून गरम पावडर क्यूंइन सीट्स आफ टीस्पून गरम तो सॉल्ट एस पर टेस्ट या अफ टीस्पून गरम और अब इसमें डालेंगे देशन एक चोथाई कप देशन और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और एक साइड हम तेल गरम कर लें कढ़ाई में कोफते करने के लिए इससे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से ऐसे मिक्स करने के बाद हम ऐसे डम्प्लिंक्स बना कर तैयार कर लेंगे या राउंडल्स आँप कि और अब हम अब जो हमने तेल गरम किया है कढ़ाई में इसमें हम इन्ने प्राय करेंगे तो एक एक करके अबनाशे कोफते दा लेंगे एक बार में हम छे से 7 कोफते त लेंगे दीर दीर करके इने तेल में डाले वरना छीटे भी उड़ सकते हैं तेल जो है अच्छा गरम होना चाहिए शुरू में तेज आँच पर रखेंगे पढ़ाई को और फिर डाले के बाद कोफते हों इसकी आँच जोने मेडियम कर देंगे वरना कोफते जल भी सकते हैं और अंदर से अच्छे से कुख भी नहीं होंगे इसलिए हमें से मेडियम फ्लेम पे ही कुख करना है 200 ग्राम कठल में लगभग 14-15 कोफते बन जाएंगे अगर हमें कोफते का बैटर एक चौथाई बैसन चौथाई का बैसन मिक्स करने के बाद गीला लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा बैसन और एड़ कर सकते हैं उपर से पर बहुत ज़्यादा बैसन एड़ नहीं करें नहीं तो हमें सिर्फ बैसन का ही टेस्ट आएगा यह हमने सारे कोफते गोल्डन ब्राउन करके निगाल लिया है अब एक कड़ाई में तेल गर्म किया है हमने दो बड़े चंब मच इसमें 1.5 तीस्पून क्यूमिन सीट्स डालेंगे और यह पिंच ओफ हीन डालेंगे इसे 102 मिनिट फ्राई होने के बाद में इसमें प्यास डालेंगे सारा कटा हुआ प्यास इसमें हम डाल देंगे और इने लाइट पिंक होने की तक प्राई करेंगे अच्छा से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद और थोड़ी देर फ्राई होने के बाद हम यह बचा हुआ पेस्ट जो है अधरक लहसुन और हरी मिर्चि का तेल में डाल देंगे और इन सभी को अच्छे से फ्राई करेंगे दो सटीन मिनिट के लिए अब हम इसमें डेड बड़े चमच ग्रेड चोटे चमच घनिया पाउडर एक चोटे चमच हल्दी पाउडर आदा चोटे चमच तरम मसाला पाउडर अच्छे से डालने के बाद आए इसे दो-तीन मिनिट फ्राई होने के बाद में हम इसमें ये प्रमेटो प्यूरी एड़ करेंगे इसमें मैंने तीन बड़े टमाटर लिये हैं पीसे हुए अब इसे एड़ करने के बाद हमें इसे अच्छे से कूप करना है तब तक जब तक की तेल मसाले से अलगने होने लगे है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है यह देखी तीन से चार मिनिट वार यह इस तरीके से प्राय होते हुए इसमें तेल जो है छोड़ने लगा है मसाला हमारा मसाला जो है कूप हो गया है अब मैं इसमें थोड़ा सा सबसी मसाला आट कर रही है लगभर डेढ चोटा चम्मच यह ऑप्शनल है आप चाहें तो आट करें चाहे तो ना भी एट करें कि हमने इसमें गव मसाला पहले ही डाल रहा है सब्जी में पर इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा था है इसलिए मैं एट करती हूं इससे वी दू-तीन मिन्ट कुप करेंगे और उसके बाद हम इसमें नवह डालेंगे इसमें पानी एट करेंगे हमें ग्रेवी को जितना थिक या थिन रखना है उसके हिसाब से इसमें पानी एट करेंगे मैंने एक बड़ा कप पानी एट किया है इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करके एट करेंगे जब हमारी ब्रेवी जो है यह उबाल लाने लाएगा तो हम इसमें कोफते डाल देंगे सारे पानी आपके करके में कोफते इसमें डाल देंगे और इसे ग्रेवी के साथ सिर्फ हमें एक सो दो मिनिट के लिए करना है वरना कोफते टूट जाएंगे कि एक दो मिनिट कूप करने के वाद हम फ्लेम आफ कर देंगे और हमारे कोफते जो है रेडी है ओपर से दनिया से गार्मिश कर देंगे इन कोफते को आप राइस के साथ में चापाती या पूरी के साथ